नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालुमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org Assalamualaikum and welcome to नई सुभा Maths Tutorials for Foundation Course मैं हूँ अनम तारिक आज के हमारी टॉपिक का नाम है Concept of Unit, Tens, Hundreds and Thousands और हम आगे Million, Billion, Trillion के बारे में भी सीखेंगे इसी लेसन में तो चलिए शुरू करते हैं कितने डिजिट्स हों तो Unit होता है और कितने डिजिट्स हों तो Ten, Hundreds या Thousand होता है इसको हम One by One समझते हैं सबसे पहले Unit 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 को Ones भी कहा जाता है O N E S Ones अगर One डिजिट हो तो वो Unit होता है One से लेकर Nine तक हमारे पास जो नमबर हैं वो Single डिजिट्स नमबर हैं तो इनको Unit यानि के Ones कहा जाता है इसको उर्दू में इकाई कहते हैं TENS T E N S TENS इसको उर्दू में दहाई कहते हैं अगर दो डिजिट्स हों तो वो नमबर TENS होता है TENS से 99 तक वो Double डिजिट्स नमबर होते हैं यानि के वो TENS होते हैं HUNDREDS H U N D R E D S HUNDREDS इसको उर्दू में सेंक्रा कहा जाता है जब भी हमारे पास 3 डिजिट्स नमबर हो तो वो HUNDREDS होता है यानि के 100 से 999 तक के नमबर 3 डिजिट्स नमबर होते हैं और ये HUNDREDS होते हैं For instance, हमारे पास अगर 3 डिजिट्स नमबर आता है यानि के 512 तो इसका FIRST नमबर हम हंड्रेट लेंगे 512 THOUSANDS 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 इसको उर्दू में हजार कहा जाता है अगर हमारे पास 4 डिजिट्स नमबर हो तो वो 10,000 होता है For instance, 20156 इसको कहेंगे 20,000 156 100,000 O-N-E-1 H-U-N-D-R-E-D 100 T-H-O-U-S-A-N-D 1000 100,000 यानि के एक लाक एक लाक में 6 डिजिट्स होते हैं अगर हमारे पास 6 डिजिट्स नमबर हो तो उसका फर्स्ट नमबर लाक से शुरू होगा Million M-I-L-L-I-O-N Million 1 million में 10 लाक होते हैं और इसके डिजिट्स 7 होते हैं 10 million 10 million में 1 करोर होता है और इसके डिजिट्स 8 होते हैं Billion 1 billion में 10 करोर होते हैं और इसके 9 डिजिट्स 8 होते हैं 10 billion 10 billion में 100 करोर होते हैं यानिके एक अरब और इसमें 10 डिजिट्स 8 होते हैं Trillion T-R-I-L-L-I-O-N Trillion 1 trillion दस अरब होता है और इसमें 11 डिजिट्स 8 होते हैं 10 trillion T-E-N 10 T-R-I-L-L-I-O-N Trillion 10 trillion इसमें 100 अरब होते हैं यानिके एक खरब और ये 12 डिजिट्स पे होता है बहुत ही इंट्रेस्टिंग टापिक था ना अब आप मुझे बताएं कि अगर 8 डिजिट्स हों तो वो क्या होता है मिरते हैं नेक्स्ट लेसन के साथ तब तक के लिए अल्हाफिस ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इजहार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराएं इस्तमाल कीजिए